हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल टेकमेक गुरुजी में। फ्रेंड्स, जिसका जिसका रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम हुआ है दोस्तों, अगर आपके नंबर के आपके मार्क्स कम आ रहे हैं दोस्तों तो कोई घबराने की कोई बात नहीं दोस्तों। अगर आप 20 नंबर के आसपास पहुंच रहे हैं या 20 के जैसे मान लीजिए 21 22 है, 18 19 है, 25 तक पहुंच रहे हैं तो दोस्तों कोई बात नहीं, मैं आपको दिखाता हूं, ये ऑफिशियली प्रूफ करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप PET के लिए बुलाए जा सकते हैं। दोस्तों पूरी संभावना है बुलाए जाने की। दोस्तों मैं कोई भी बात एकदम रियलिटी एकदम कंफर्म तो नहीं कह सकता हूं, लेकिन हाँ दोस्तों ये तो श्योर है कि आपके 90% चांसेस हैं कि आपको PET के लिए दोस्तों बुलाया जाएगा रेलवे ग्रुप डी में। तो दोस्तों चलिए दिखाते हैं आपको क्या ऑफिशियली मैं कैसे आपको दिखाता हूँ, क्या प्रोसेस है, कैसे आपको मैं बताता हूँ कि जो है 20 नंबर पाने के बावजूद भी आप PET के लिए आपको कॉल दोस्तों आ सकती है। चलिए दोस्तों वीडियो में बढ़ते हैं आगे और बताते हैं पूरा प्रोसेस। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी से भी आप बिलोंग कर रहे हैं। सपोज कीजिए आपके मात्र 20 नंबर आए हैं रेलवे ग्रुप डी में, चाहे आप किसी भी जोन से हो, जोन से भी कोई मतलब नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों पहली बात तो आपने जितने भी आंसर कीज देखे होंगे, अगर आपने मैच करवाया होगा तो सबके लगभग 4 से 5 क्वेश्चन आपको ऐसे मिले होंगे जो रेलवे ने इग्नोर कर दिया, पहले से ही गलत मान लिया है। तो दोस्तों वो नंबर तो आपको मिलने ही मिलने हैं। चलिए मैं मान लेता हूँ केवल और केवल 4 नंबर आपके, 4 नंबर जो आपको मिलने हैं ये आपके मिल जाएंगे, इससे जो इग्नोर्ड क्वेश्चन है रेलवे की तरफ से। अब दोस्तों अगर देखा जाए तो लगभग 3 से 4 क्वेश्चन सभी सेट्स में, अगर मैंने जितने भी कैंडिडेट से बात किया है तो 3 से 4 क्वेश्चन आंसर की में लगभग दोस्तों आपके गलत हैं, जो रेलवे ने गलत उसका उत्तर दे दिया है। आपने सही आंसर तो लाया है लेकिन रेलवे ने उसको गलत प्रूव कर दिया है। दोस्तों उसका भी अगर आप क्लेम करेंगे, अगर आप ऑब्जेक्शन दोस्तों वहाँ पे करेंगे तो अगर वो क्वेश्चन आपका सही है और आपने सही लगाया है, रेलवे ने गलत कर दिया है, दोस्तों ऑब्जेक्शन जरूर कीजिएगा। ऑब्जेक्शन करने का जो चार्ज है पहले उसकी बात हम दोस्तों आपसे कर लेते हैं। दोस्तों ऑब्जेक्शन का करने का जो चार्ज है वो आपको 50 रुपये है। लेकिन दोस्तों अगर ये ऑब्जेक्शन आपका सही होता है और क्वेश्चन वाकई में गलत रेलवे ने चेक किया है तो ये पैसा आपका फिर रिफंड हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि रेलवे चार्ज आपका ले लेगी या रख लेगी। तो दोस्तों पैसा आपको रिफंड मिल जाना है अगर सही क्वेश्चन पे आपने ऑब्जेक्शन किया है। तो दोस्तों ये तो आपके पैसे वापस होने के पूरे चांसेस हैं यहाँ पे। अब दोस्तों बात करते हैं तो 4 नंबर आपके उसके हो गए इग्नोर्ड क्वेश्चन के। फिर यहाँ जो 3-4 नंबर इसके बढ़ेंगे, मान लीजिए 3 मैं लेता हूँ तो 3 नंबर दोस्तों आपको ये मिल जाने हैं। अब दोस्तों बात करते हैं नॉर्मलाइजेशन की। नॉर्मलाइजेशन में दोस्तों आपको पता है 10 से 15 नंबर तो बढ़ने ही बढ़ने हैं। 10 से 15 नंबर टोटली आपने अगर एएलपी का एग्जाम दिया होगा या एएलपी के एग्जाम जिन्होंने भी दिया होगा, आप किसी से भी बात कर लीजिएगा, सबके लगभग दोस्तों 10 से 12 नंबर 15 नंबर तक सबके बढ़े हुए हैं। तो दोस्तों मैं मानता हूं केवल 10 नंबर। अब दोस्तों खुद आप इसको ऐड कर लीजिए, 10 3 13 4 17, 17 नंबर दोस्तों यहाँ पे आपके प्लस होने हैं। तो दोस्तों अगर आप मान लीजिए 20 नंबर पाए हुए हैं और 17 यहाँ आपका हो रहा है, दोस्तों ये तो मैंने मिनिमम बता दिया है आपको। तो दोस्तों इतने तो आपके होने ही होने हैं। तो आप समझ सकते हैं आपके नंबर सीधे 20 से 37 40 या 40 से ऊपर भी दोस्तों जा सकता है बिल्कुल। तो आपको पता है दोस्तों यहाँ पर रेलवे क्या हुआ था, एएलपी में आपके बच्चे मिले थे कम, बच्चे हुए थे पास कम, तो उसने कई गुना जब तादाद बढ़ा दी कैंडिडेट्स की, तो यहाँ पे जिसके बहुत ही कम मार्क्स थे उनका भी सिलेक्शन हो गया था एलपी और टेक्नीशियन के सीबीटी टू के एग्जाम के लिए। तो दोस्तों रेलवे ग्रुप डी यहाँ ऐसा कर सकती है कि आपको भी बुला ले हो सकता है पीईटी के लिए। तो दोस्तों तैयारी आप पहले से ही पूरी कर दीजिए ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम आपके सामने ना आए। तो अब दोस्तों हम दिखाते हैं आपको ऑफिशियली क्या इसका स्टेटमेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आप देखिएगा कि यहाँ पे ये साफ साफ लिखा हुआ है कि न्यूनतम जो प्रतिशत की पात्रता चाहिए वो अनारक्षित के लिए चालीस प्रतिशत, ओबीसी के लिए तीस प्रतिशत, अनुसूचित जाति के लिए तीस प्रतिशत। वहीं पे अनुसूचित जनजाति की बात करें तो तीस प्रतिशत उनके लिए भी दोस्तों कंपलसरी है। तो दोस्तों जो सैंतीस से चालीस नंबर आपके ये बन रहे हैं ना, अगर वो तीन गुना कैंडिडेट्स को बुलाएगी अपने एग्जाम के लिए, तब तो आपके मानता हूँ नहीं हो सकता है, या थोड़ा थोड़ा दिक्कत हो सकती है आपकी सिलेक्शन होने में पीईटी के लिए। लेकिन दोस्तों अगर वो तीन गुना ज़्यादा लेती है और तीन गुना ज़्यादा तो उसे लेना ही पड़ेगा दोस्तों, आप चाहे देख लीजिएगा, ये श्योर है, ये प्रूफ है कि दोस्तों तीन गुना से ज़्यादा उसे लेना ही पड़ेगा कैंडिडेट्स को, क्योंकि रेलवे आपको पता है पहले भी एलपी में यही बात बोली थी कि इतना गुना मैं लूँगा, लेकिन बाद में बढ़ाना ही पड़ा। तो यहाँ दोस्तों आप तीन गुना से ज़्यादा अगर सिलेक्शन होगा तो ये सब बच्चों का दोस्तों पीटी के लिए दोस्तों यहाँ पे कॉल दोस्तों आपको आ सकता है। दोस्तों ऐसा ना हो कि बाद में आपका पीटी के लिए कॉल आए फिर आप पछताएं कि जो है काश मैंने तैयारी कर ली होती पीटी के लिए, बॉडी थोड़ी थोड़ा बना लिया होता। दोस्तों बाद से अच्छा है अभी तैयारी कर लीजिए पीटी की, हो सकता है अगर ईश्वर की इच्छा हुई और आपने दोस्तों अच्छे से मेहनत किया होगा और यहाँ पे अगर नॉमिनेशन सही से होता है तो दोस्तों आपको पीटी के लिए कॉल आ सकता है। तो तैयारी बिल्कुल दोस्तों कर लें, मैंने आपको पूरा प्रोसेस समझा दिया है कितने मार्क्स आपके बन जाएंगे। तो यहाँ दोस्तों पीटी के कॉल आने की संभावना है, तो तैयारी दोस्तों में तैयारी में लग जाएँ पीटी के। और जिनके भी मार्क्स कम आए हैं दोस्तों कोई बात नहीं, पीटी के कॉल आपको आ सकती है, तो इसलिए आप बिल्कुल निसंकोच जो है तैयारी में लग जाए दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी जिसको आप समझ चुके होंगे दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों क्या ऑफिशियली कट ऑफ बनेगा इसकी भी बात करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों अगर हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दोस्तों दबा दीजिएगा ताकि हमेशा जानकारी से पहले आप तक दोस्तों पहुंच सके। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और कोई सजेशन है या कोई प्रॉब्लम है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख सकते हैं, मैं पूरी उम्मीद करूंगा कि आपको रिप्लाई दोस्तों अवश्य करूंगा। फिर मिलेंगे दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय।